तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ iOS के नए अपडेट के बारे में, जो कि है 16.1, जिसका पब्लिक वर्जन रिलीज हो चुका है। 24 अक्टूबर के दिन नाइट के दिन वहाँ पर रिलीज़ हुआ था और ये आज या बोल सकते हैं कल ही रात में सबको ये अपडेट मिल चुका है। ये जो अपडेट है काफ़ी मेजर अपडेटेड है और बहुत ही काम के इसमें नए फीचर को ऐड ऑन किया गया है, कुछ बग्स फिक्स किए गए और बैटरी के इशू भी वहाँ पर रिजॉल्व किए गया है। क्या है ये अपडेट, उसके बाद क्या चेंजेस हुए, आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको iOS के नए अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि है 16.1 का iOS का अपडेट। ये मेरे iPhone में 13 mini में 1.13 GB का ये अपडेट आया है। इस अपडेट में यहाँ पर आप देख सकते हैं iCloud को लेकर काफ़ी मेजर अपडेट किया गया है और साथ में बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक्टिविटी को भी या नए फीचर को भी ऐड ऑन किया गया है। यहाँ पर आपको दो चीज़ बता दूं, अपडेट होने से पहले यहाँ पर आप देखेंगे मेरे जो मोबाइल की स्टोरेज जो फ्री थी 809 MB की मेरे पास अवेलेबल स्टोरेज थी और अपडेट होने के बाद मेरी स्टोरेज वहाँ पर इम्प्रूव हो गई है या बोल सकते हैं इंक्रीज़ हो गई है। अगर मैं आपको लेके जाऊँ जनरल में अबाउट सेक्शन में तो आप देखेंगे मेरे पास 4.3 GB की लगभग 4 GB की मेरी स्पेस यहाँ पर बढ़ गई है। अब यहाँ पर जो सबसे पहला चीज़ है वो है iCloud को लेकर। यहाँ पर क्या है, अगर आप यहाँ पर फ़ोटोज़ पे जाएंगे तो आप देखेंगे आपको एक नया फीचर ऐड ऑन मिलेगा जो कि है what's new in your photos. आप यहाँ पर शेयर लाइब्रेरी कर सकते हैं, कॉपी एंड पेस्ट एडिट्स कर सकते हैं एंड मर्ज डुप्लीकेट, मतलब कि आप अपनी फ़ोटोज़ को iCloud से iCloud से लिंक करके किसी भी पांच लोगों के साथ आप शेयर कर सकते हैं, फैमिली मेम्बर्स, फ्रेंड्स या कोई भी अपना ग्रुप के साथ आप वहाँ पर शेयर कर सकते हैं। इवन जब भी आप कोई नई फ़ोटो भी क्लिक करेंगे तो भी आप डायरेक्टली वहाँ पर शेयर कर सकते हैं। तो आपको iCloud को ऑन कर लेना है। iCloud को ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर सबको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आप इजीली इन सबको शेयर कर पाएंगे। अगर आपको वहाँ पर ऑप्शन ऐसा नहीं आ रहा तो आपको उसके लिए यहाँ जाना होगा सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है iCloud वाले ऑप्शन पे। iCloud पे जाना है, iCloud पे जाने के बाद फ़ोटोज़ पे जाना है। फ़ोटोज़ पे जाने के बाद आपको यहाँ पर शेयर्ड एल्बम वाला जो फीचर है आपको इसको ऑन कर लेना है। उसके बाद आपको वो नोटिफिकेशन वहाँ पर मिल जाएगी। तो सबसे पहला अपडेट यही था। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो चेंजेस किया गया जो कि मेजर चेंजेस है, आपने देखा होगा जब iOS 16 लॉन्च हुआ था तो iPhone 14 पे ऊपर आपको बैटरी का जो परसेंटेज है सबको दिख रहा था, पर iPhone 13 से नीचे वाली सारी सारी सीरीज़ में वो वर्क नहीं कर रहा था। बट इस अपडेट के बाद उन्होंने इसको भी फाइनली सबके लिए रिलीज़ कर दिया गया है। अब आपको ये सब पे ऑप्शन मिल जाएगा। आपको जाना है यहाँ बैटरी वाले सेक्शन पे, यहाँ पर आपको बैटरी परसेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको सिंपल इस पर ऑन कर लेंगे तो आप देख रहे होंगे ये ऑन हो चुका है। और पहले क्या हो रहा था, ये सिर्फ नंबरिंग दिखाता था और पीछे का बैकग्राउंड या बोल सकते हैं जो पीछे की बैटरी है वो कम नहीं होती थी, बट अब ये भी कम ज़्यादा होगी ग्राफ के हिसाब से, कितनी परसेंट बैटरी उस हिसाब से वो कम ज़्यादा होगा, तो उसको भी यहाँ पर इम्प्रूव किया गया है।
उसके बाद दोस्तों थर्ड चेंजेस बताने वाला हूँ, वो है कस्टमाइजेशन को लेके। यहाँ पर क्या होता था, iOS 16 पे जो अपडेट आया था उसमें आप कस्टमाइज़ कर सकते थे अपने इसको। अब यहाँ पर और अच्छे से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। पहले क्या होता था, अगर आप इसको कस्टमाइज़ करते थे, अगर आपको इसको कस्टमाइज़ करना होता था तो सर सिंपली आप यहाँ पर करते थे तो वो पूरी जगह चेंज होता था। बट अब क्या होगा, अगर आपको इसको कस्टमाइज़ करना है तो यहाँ पर आप कस्टमाइज़ पे क्लिक करेंगे। कस्टमाइज़ पे क्लिक करने के बाद आप अकेले होम स्क्रीन को भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। आप सिंपली होम स्क्रीन को भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पर कलर्स, अपग्रेडेड या फिर अपनी कुछ की दूसरी फ़ोटोज़ भी लगाना तो भी लगा सकते हैं, या अपनी पुरानी जो आपने अपने लॉक स्क्रीन में लगा रखी वही फ़ोटोज़ लगाना है तो वो लगा सकते हैं। ब्लर वाला इफेक्ट देना है नहीं देना, आप मतलब होम स्क्रीन को भी अलग से एडिट कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन भी यहाँ पर आपको दे दिया गया है। साथ में यहाँ पर आपको विजार्ड्स का ऑप्शन भी दे दिया गया है। अगर आपको यहाँ पर कोई विजार्ड्स को ऐड करना है तो आप बहुत सारे यहाँ पर विजार्ड्स ऐड ऑन कर सकते हैं। तो थर्ड चेंजेस ये था। उसके बाद दोस्तों फोर्थ बताने वाला हूँ, इसमें यह है, इस अपडेट में मेजर चीज़ ये है कि बैटरी को लेकर बहुत लोगों के साथ क्या होता था, iphone 13 यूज़र या फिर बोल सकते हैं iphone जितने भी लोग यूज़ करते हैं, जो जो से मॉडल, सबको बैटरी ड्रेनिंग की इश्यूज आ रही थी iOS 16 होने के बाद। बट इसके बाद इस अपडेट में उन्होंने मेजरली उसको चेंजेस किया गया है और iOS मतलब जो iphone की बैटरी की जो परफॉर्मेंस है उसको काफ़ी हद तक इम्प्रूव की गई है, ताकि आपके मोबाइल की बैटरी जल्दी ड्रेन ना हो और आप उसको लॉन्ग टाइम तक यूज़ कर सकें। इसमें मेजर पॉइंट यही है इस इसका कि इसमें आपकी बैटरी परफॉर्मेंस को काफ़ी हद तक इम्प्रूव किया गया है, तो आपको इसको ज़रूर ज़रूर अपडेट करना चाहिए। इसमें एक चीज़ और दी गई है, लाइफ एक्टिविटी। वो कैसे वर्क करेगा वो बताता हूँ। लाइफ एक्टिविटी मतलब कि अगर आप कोई काम कर रहे हैं जो कि लाइव ट्रैकिंग होती है, वो आपको लॉक स्क्रीन के अंदर मिल जाएगी। थोड़ी बैटरी ड्रेनिंग की है बट काम का फीचर है, तो उसको यूज़ करने के लिए आपको करना क्या है, मैं पहले आपको यूज़ करके बता देता हूँ। आने वाले टाइम पे जो जो सी ऐप ये सपोर्ट करेंगी तो ये सबको आपको मिलने वाला है। लाइक मैंने यहाँ पर टाइमर का यूज़ कर लिया, टाइमर का यूज़ करने के बाद मैंने यहाँ पर लॉक लगा लिया, तो आपको लॉक स्क्रीन पे भी टाइमर की नोटिफिकेशन मिल रही है। आने वाले टाइम पे आप इसका यूज़ कर सकते हैं, लाइक म्यूज़िक पे जो जो सी ऐप सपोर्ट करेंगी, मैप्स पे, या फिर कोई अगर आप कोई डिलीवरी ऑर्डर को ट्रैक कर रहे हैं तो उस सब चीज़ों के लिए आप ये लाइव एक्टिव वाले वाले का फीचर को यूज़ कर सकते हैं। ओवरऑल इस अपडेट्स में सिक्योरिटी अपडेट्स और बैटरी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया गया है, कुछ नए फीचर को ऐड ऑन किया गया था। अच्छा खासा ये अपडेट है, मेरे हिसाब से आपको ये अपडेट करना चाहिए अगर अभी तक आपने नहीं किया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, और अगर आपको लगता है इसमें मेरी कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आपको लगता है कि इसमें और भी कोई नई चेंजेस हुए हैं जो कि मैंने इस वीडियो में कवर नहीं किए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और हो सके तो फिर से मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलना अगर अभी तक नहीं करा है। अगर आप भूल गए थे तो प्लीज़ यार Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलते हैं, thank you.